नमस्कार साथियों, मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और आप सभी का स्वागत है अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। हम लोग परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, आप भूल ना जाएं, इसलिए आपको दोबारा याद दिला दूं कि कक्षा 12वीं की भौतिकी के लिए मैं अभिनव तुषांशु पांडे आप लोगों के सामने हाजिर हूं। और इसके अलावा बहुत सारे और सब्जेक्ट हैं, जैसे कि rasaayan है, जैसे कि भौतिकी है, jeev vigyan है और उसके बाद में गणित है, और इन सारे विषयों पर, angreji पर हम जो है एग्जाम सीरीज अभीप्सा की टीम की तरफ, तरफ से चला रहे हैं। अगर आप हमारे एप्लीकेशन में आएंगे तो न सिर्फ 10वीं बल्कि 12वीं क्लास, हर दोनों बोर्ड के लिए जो है आपको हर विषय पर स्टडी मटेरियल मिलेंगे। इसके साथ साथ हमारे एप्लीकेशन में आपको <coughs> एडिशनल मटेरियल जैसे कि, अ, माइंड मैप, उसके बाद में, अ, स्टडी मटेरियल, शॉर्ट नोट्स, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। तो जल्दी से जल्दी इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लें और हमसे लगातार जुड़े रहें। चलिए आइए बढ़ते हैं। हम लोगों ने भूचुंबकत्व एवं चुंबकीय पदार्थ इस चैप्टर को जो है स्टार्ट किया हुआ था, अभी हम चला रहे हैं फास्ट ट्रैक रिवीजन सीरीज। और हम लोगों ने मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन समझने के बाद में बातें कर ली चुंबक की। चुंबक के बाद में जो है हम लोगों ने चुंबक के जो है गुणधर्म देखे, उसके जो है बहुत सारे आ, मतलब इसके जो है स्पेशलिटी, इसके जो है कैरेक्टरिस्टिक को जानने का प्रयास किया। हम लोगों ने कूलम का नियम भी देखा और अब हम जो है चुंबकीय क्षेत्र के गुणधर्मों के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले चुंबकीय क्षेत्र के बारे में बात करेंगे तो एक चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र, एक चुंबक के आसपास का वह क्षेत्र जहां पर यदि हम कोई एकांक चुंबकीय ध्रुव लाएं तो उस पर बल लगना शुरू हो जाता है, उस क्षेत्र को हम चुंबकीय क्षेत्र कहते हैं। ठीक है, तो यदि जो है हम क्या देखते हैं कि भाई यहाँ पर अगर धनात्मक मतलब नॉर्थ और यहाँ पर साउथ, इस तरीके से <coughs> हमें एक चुंबक ले लिया तो यहाँ पर जो है बल का जो अनुभव होगा, उस बल को के अनुभव में यहाँ, यहाँ पर जो है, क्योंकि यहाँ पर हम लोगों ने एकांक उत्तरी ध्रुव ला के रखा हुआ है, तो इस पर जो है हमको प्रतिकर्षण का बल और इसके साथ साथ दक्षिणी ध्रुव के कारण आकर्षण का बल अनुभव होगा। इस प्रकार से हम जो है एकांक चुंबकीय ध्रुव को रखते हुए जो है चुंबकीय बल रेखाओं के बारे में कल्पना कर सकते हैं। चुंबकीय बल रेखाएं क्या होती हैं? किसी चुंबक से निकलने वाली वह काल्पनिक रेखाएं, किसी चुंबक से निकलने वाली वह काल्पनिक रेखाएं जो उसके आसपास चुंबकीय कंपास में उसकी सुई के घूमने की दिशा को प्रदर्शित करे, उसे हम चुंबकीय बल रेखा कहेंगे। ठीक है, अब चुंबकीय बल रेखा कैसी होगी भाई, इसके बहुत सारे गुणधर्म हैं। पहला कि ये हमेशा एक बंद वक्र बनाता है। इसका क्या मतलब हुआ? जैसा कि हम लोगों ने देखा था कि एक धनात्मक आवेश से हमेशा विद्युत बल रेखाएं बाहर निकल रही होती हैं और एक ऋणात्मक आवेश से हमेशा विद्युत बल रेखाएं अंदर की ओर जा रही होती हैं। लेकिन जब हम चुंबक की बात करते हैं तो चुंबक को आप मान के चलिए कि ये धनात्मक नॉर्थ और साउथ पोल है और यहाँ से चुंबकीय बल रेखाएं कुछ इस प्रकार से दिखाई देंगी कि ये सदैव चुंबक के बाहर उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव की ओर जाती हुई दिखाई देंगी और चुंबक के अंदर भी ये उत्तरी ध्रुव से निकलकर दक्षिणी ध्रुव के, मतलब चुंबक के अंदर ये दक्षिणी ध्रुव से उत्तर की ओर आती हुई दिखाई देंगी। <coughs> इसका मतलब ये होता है कि चुंबकीय बल रेखाएं सतत रेखाएं हैं, ये बीच में टूटती नहीं हैं। ठीक है, तो ये जो है हम लोगों ने देखा कि हमेशा एक बंद वक्र बनाते हैं। दूसरा, स्पर्श रेखा, किसी भी बिंदु पर, किसके चुंबकीय बल रेखाओं के किसी भी बिंदु पर यदि हम स्पर्श रेखा खींचेंगे तो यह स्पर्श रेखा वहां पर एकांक चुंबकीय ध्रुव पर लगने वाले बल की दिशा को प्रदर्शित करेगा। दूसरी बात है कि बल रेखाओं में किसी भी तरीके से कभी भी प्रतिच्छेद नहीं होता। यदि दो बल रेखाएं एक दूसरे से कहीं पर टकराती हैं तो उस बिंदु पर हमें दो दो चुंबकीय बल की दिशाएं नजर आएंगी, जो कि नहीं हो सकती। अगली बात क्या है, देखेंगे आप कि यहाँ पर ध्रुवों के पास में जो है चुंबकीय बल रेखाओं का घनत्व तो सर्वाधिक है और जैसे जैसे हम दूर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे चुंबकीय बल रेखाओं का घनत्व कम होता जाता है, जिससे हमें पता क्या चलता है कि जहां पर घनत्व ज़्यादा है वहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता अधिक होती है और जहां घनत्व कम होता है वहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कम होती है। अगली बात क्या है, लंबाई के अनुदिश सिकुड़ना। हम लोगों ने यही गुणधर्म जो है कहाँ देखे हुए हैं, चुंबकीय विद्युत बल रेखाओं में भी देखे हुए हैं। दो चुंबकीय दो चुंबकीय ध्रुव, इनके बीच में जो है जो बल रेखाएं हैं वो लंबाई के अनुदिश सिकुड़ने का प्रयास करती हैं और इसी कारण जो है क्या होता है कि दो चुंबकीय विपरीत ध्रुवों में आकर्षण दिखाई देता है। अगली बात क्या है, चौड़ाई के अनुदिश दाब। दो चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को चौड़ाई के अनुदिश दूर हटाने का प्रयास करती हैं और इसी कारण समान ध्रुवों में प्रतिकर्षण होता है। तो हम लोगों ने बहुत ही जल्दी से ये सारे के सारे गुणधर्म देख लिए हैं। अगर आपसे ये पूछा जाता है तो आपको सारे गुण आने चाहिए। हम लगे रहेंगे, हम जुड़े रहेंगे एक दूसरे के साथ। मिलते हैं हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।